हमेशा की तरह केविन अपने फार्म पर बतक के अंड़े जमा करने गया ये क्या है ये तो बहुत भारी लग रहा है जरूर किसी ने मजाग किया है ठीक है मैं इसे घर ले जाता हूँ वहाँ इसे अच्छी तरह से देख कर फैसला करूँगा कि इसके साथ क्या करना चाहिए हम बहुत पैसा कमा सकते हैं केविन ने अंड़ा बेच दिया और उसे धेर सरा पैसा मिला हर रोज बतक सोने का अंड़ा देती थी और वह उसे बेच कर पैसे कमा रहा था जल्दी ही वह बहुत अमीर आत्मी बन गया केविन, माई डियर केविन काश हमारे पास और पैसा होता तो हम इस गाउं के सबसे अमीर आत्मी बन चुके होते जमीनदार के पास बहुत बड़ा घर है और उसके पास जमीन भी है फिर हमें डियर सारे पैसे कमाने के लिए और मेहनत भी नहीं करनी होगी जिससे वो नहीं करता ओ रिता, मुझे पूरा भरोसा है कि जल्दी ही ऐसा होगा दिखो ऐसा है कि हमारी वो बतक रोज सिर्फ एक ही अंड़ा देती है न इसलिए हमें पूरी तरह से अमीर बनने में थोड़ा समय तो लगे गा ही मैं ये सोच रही थी कि हम सारे अंड़े एक बार में ही क्यों न ले लें हमें ये तो मालूम ही है कि ये बतक के पेट में धेर सारे अंड़े है सही का ये बहुत अच्छा सुझाओ है रीदा हम उस बतक का पेट काटकर सारे की सारे अंड़े अभी निकाल लेते हैं तुम यही रुको मैं अभी बतक को लेकर आता हूँ फिर केबन बतक को ले आया और उसको मा डाला लेकिन जानते हो उससे उसके पेट में कुछ भी नहीं मिला देखा अपनी लालच की वज़े से उसने उस बतक को ही मा डाला जोसे गाउं का क्या दुनिया का सबसे अमीर आदमी बना सकती थी ये मैंने क्या कर दिया मेरी बतक मेरी सोने के अंड़े देने वाली बतक मर गई तो समझ गए लालच का फल हमेशा बुरा होता है ये कहानी तो बहुत ही अच्छी थी वायू हाँ, मैं सब समझ गया मैं भी केविन की तरह लालची बन गया था I'm sorry वायू Thank you वायू चलो, कुछ तु सीख लिया है अच्छा, अब मैं चलना चाहूँगा जल्दी ही हम फिर से मिलेंगे Bye-bye वायू Bye-bye दोस्तो